Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियोस लेके आई हूं। तो देखिए, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उत्तराखंड 30 प्लस क्वेश्चंस जो आपके आगामी एग्जाम, चाहे वो सेंट्रल लेवल के हों या स्टेट लेवल के हों, सभी आगामी एग्जाम्स के लिए ये 30 प्लस क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इसके साथ ही आपके आगामी VDO Vpdo एग्जाम्स के लिए भी ये 30 प्लस क्वेश्चंस काफ़ी हेल्पफुल रहने वाले हैं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 5.6 के यहाँ पे सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 91वें अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो आपका इक्यानवेवां अधिवेशन हुआ था इसकी अध्यक्षता की थी आपके जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 91वां अधिवेशन वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में फौजपुर में आयोजित किया गया था। ये आप ध्यान रखिए, फैजपुर में आयोजित किया गया था। यह कांग्रेस का गांव में आयोजित प्रथम अधिवेशन था। ध्यान रखें, गांव में आयोजित ये कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन था। आपसे पूछा जा सकता है कि वह कौन सा अधिवेशन था जो आपके कांग्रेस का गांव में आयोजित किया गया था, तो ये अधिवेशन था आपका 91वां अधिवेशन जो आपके वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में फैजपुर में आयोजित किया गया था। सारे पॉइंट यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं, आप नोट डाउन जरूर करें। आपके किसी भी पॉइंट से क्वेश्चन किया जा सकता है, आयोग आपके किसी भी पॉइंट से क्वेश्चन बना सकता है, तो आप ये ध्यान रखें, नोट डाउन जरूर कर लीजिए। वीडियो देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत किसे कहा जाता है? भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। देखिए, राजा राम मोहन राय ने वर्ष 1821 ईस्वी में बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी और वर्ष 1822 ईस्वी में फारसी में मिरात उल अखबार प्रारंभ किए थे। दो अखबार प्रारंभ किए थे, ये आप ध्यान रखें। वर्ष 1821 में किया था आपका बंगाली साप्ताहिक संवाद कौमुदी, जिसका नाम था संवाद कौमुदी, और आपके 1822 ईस्वी में फारसी में किया था देखिए मिरात उल अखबार। तो ये दोनों अखबार आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, बहरीन की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री कौन है? देखिए बहरीन की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री हैं आपके नरेंद्र मोदी। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। देखिए बहरीन देश फारस की खाड़ी के समीप स्थित है, बहरीन की राजधानी है मनामा, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा। देखिए ये प्रतिमा है आपके स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, एकता की मूर्ति कहाँ स्थित है? स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है ये स्थित है आपके गुजरात में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी जो है इस प्रतिमा का अनावरण 21 अक्टूबर 2018 को सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने किया। प्रतिमा की ऊंचाई देखिए एक सौ बयासी मीटर और फुट में पूछा जाता है तो पाँच सौ सतानवे फुट है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखें। देखिए करंट के क्वेश्चन भी यहाँ पे मैंने मेंशन किए हैं जो आपके आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। करंट से ज़्यादा क्वेश्चन आपके पुटअप किए जा रहे हैं। देखिए आपके एसएससी जीडी एग्जाम्स चल रहे हैं जिसमें आपके करंट अफेयर्स बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है। इसके अलावा देखिए आपके कोई भी एग्ज़ाम आता है उसमें करंट अफेयर्स आपका मोस्ट रहता है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। आपके लिए करंट अफेयर्स भी यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाएंगे साथ में। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका फिरोज शाह कोटिला स्टेडियम कहाँ स्थित है? फिरोज शाह कोटिला स्टेडियम स्थित है आपके दिल्ली में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस स्टेडियम का नाम परिवर्तित करके पूर्व वित्त मंत्री अरुण जेटली के नाम पर रखा गया है। तो यहाँ पे देखिए जो चेंज किए गए नाम हैं वो भी आपसे पूछे जाते हैं, तो आप ये ध्यान रखेंगे। जो आपका फिरोज शाह कोटिला स्टेडियम है ये दिल्ली में, इसका नाम बदलकर पूर्व वित्त मंत्री के नाम पर अरुण जेटली के नाम पर रखा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका परमाणु हथियारों के कुल उन्मूलन हेतु राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय दिवस पहली बार कब मनाया गया है? देखिए national international day of the total elimination of nuclear weapons जो है ये पहली बार मनाया गया है आपके 26 दिसंबर 2014 को। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। देखिए इस दिवस को मनाने का उद्देश्य वैश्विक परमाणु हथियार परीक्षणों के निषेध कहलाना है। तो आप ये ध्यान रखें जो आपका international day for the total elimination of nuclear weapons है ये मनाया जाता है आपके 26 सितंबर को। काफ़ी देखिए कई बार पूछा गया है ये क्वेश्चन, तो आप ये ध्यान रखेंगे। अगला है आपका, अगला क्वेश्चन है आपका मदर टेरेसा ने किस वर्ष कोलकाता में मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी? देखिए मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की थी आपके वर्ष 1950 ईस्वी में मदर टेरेसा ने कोलकाता में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। मदर टेरेसा को 4 सितंबर 2016 में वेटिकन सिटी वेटिकन सिटी है यानी इटली देश के भीतर स्थित दुनिया का सबसे छोटा देश है जो वेटिकन सिटी है, ये इटली देश के भीतर स्थित दुनिया का सबसे छोटा देश है। इसमें आयोजित एक समारोह के दौरान रोमन कैथोलिक चर्च के पोप फ्रांसिस ने संत की उपाधि दी थी, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस यानी इंटरनेशनल टाइगर डे किस तिथि को मनाया जाता है? इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है आपके उनतीस जुलाई को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। अगला देखिए, वर्ष 2010 में, देखिए वर्ष 2010 में रूस के सेंट पीटर्सबर्ग शहर में एक सम्मेलन में प्रत्येक वर्ष बाघ दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। अगला है आपका राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो है इसकी नियुक्ति की जाती है आपके प्रधानमंत्री के द्वारा। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार पद का सृजन पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने वर्ष 1999 में किया था। इस पद का सर्वप्रथम श्री ब्रजेश मिश्र विराजमान रहे थे इस पद पर, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, माइंड मास्टर्स निम्न में से किसकी पुस्तक है? माइंड मास्टर्स पुस्तक जो है ये है आपके विश्वनाथ आनंद की, विश्वनाथ आनंद की है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस पुस्तक में शतरंज और कंप्यूटर के बीच शतरंज प्रतियोगिता के विभिन्न पहलुओं के बारे में बताया गया है या लिखा गया है, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अंतर्राष्ट्रीय सॉरी अंतर्राष्ट्रीय गांधी शांति पुरस्कार की जो स्थापना है ये की गई थी आपके वर्ष उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस पुरस्कार की स्थापना महात्मा गांधी ने 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में की गई थी। महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में की गई थी इस पुरस्कार की स्थापना, ये आप ध्यान रखेंगे। आपसे पूछा जा सकता है कि इसकी स्थापना कब की गई। अगला क्वेश्चन है आपका, चंद्रमा से दूर यानी धरती से कभी नजर न आने वाले के हिस्से पर उतरने वाला विश्व का पहला अंतरिक्ष यान है। चंद्रमा के सबसे दूर के हिस्से पर उतरने वाला विश्व का पहला अंतरिक्ष यान है आपका चांग ई फोर। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चांग ई फोर अंतरिक्ष यान को चीन ने 3 जनवरी उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को प्रक्षेपित किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? देखिए यहाँ पे सिलेक्टेड क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए जा रहे हैं जिस जिससे आपको आगामी एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो आप सभी लोग हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। देखिए वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। और आउट ऑफ देखिए अप्रॉक्स थर्टी फाइव क्वेश्चन है ये, आउट ऑफ थर्टी फाइव आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट थे। देखिए अगला क्वेश्चन है आपका, मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत की गई थी आपका दो हज़ार चौदह में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए आप लोग कमेंट नहीं करते हैं कि आपके कितने आउट ऑफ जितने भी आपके क्वेश्चन प्रोवाइड कराए जाते हैं आउट ऑफ कितने आपके करेक्ट हो रहे हैं। आप सभी लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि आप अपने जो स्कोर है वो आप कमेंट सेक्शन में टाइप करते रहें। अगला देखिए, देखिए आपका जो मिशन इंद्रधनुष योजना है, इस योजना का मुख्य उद्देश्य दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों और गर्भवती महिलाओं को डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, पोलियो, टीबी, खसरा, मेनिंजाइटिस और हेपेटाइटिस जैसी बीमारियों से बचाव के लिए टीके लगाना है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, भारत और श्रीलंका के मध्य मित्र शक्ति अभ्यास किस वर्ष से शुरू किया गया था? भारत और श्रीलंका के मध्य मित्र शक्ति अभ्यास जो है ये शुरू किया गया था आपके 2012 से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस अभ्यास का मुख्य उद्देश्य दक्षिण एशिया तथा हिंद महासागर क्षेत्र में चीन के प्रभाव को कम करने के उद्देश्य से हुई थी। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। देखिए पुरस्कार से तो आपके क्वेश्चन बनते ही हैं, आयोग जो है पुरस्कार एवं सम्मान से भी कई क्वेश्चन पुटअप करता है, तो ये आपका बिल्कुल नया क्वेश्चन है, नोट डाउन जरूर कर ले। भारत में राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार की स्थापना की गई थी आपके वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इस पुरस्कार की स्थापना परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा की गई थी। ध्यान रखें किसके द्वारा पूछी जाती है, तो ये की गई थी परिवार कल्याण मंत्रालय। यह पुरस्कार नर्सिंग क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस कब मनाया जाता है? देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस मनाया जाता है आपके पाँच दिसंबर को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस मनाए जाने का निर्णय संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी को लिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी टू मिसाइल का सर्वप्रथम कब परीक्षण किया गया था? पृथ्वी टू मिसाइल का सर्वप्रथम जब परीक्षण किया गया था, ये किया गया था आपके सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ छियानवे को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी टू सतह से सतह पर मार करने वाली और परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम मिसाइल है। अगला है आपका, निम्न में से कौन सा बांध भारत का सबसे ऊंचा बहुउद्देशीय बांध है। देखिए भारत का सबसे ऊंचा बहुउद्देशीय बांध है आपका रणजीत सागर बांध। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। रणजीत सागर बांध जो है ये रावी नदी पर बना है। इस बांध से पंजाब राज्य लाभान्वित होता है, ये आप ध्यान रखें। इस बात का लाभ मिलता है आपके पंजाब राज्य को। अगला है आपका सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किस वायसराय को कहा जाता है? सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक कहा जाता है आपके लॉर्ड मिंटो को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए भारत में सांप्रदायिक आधार पर चुनाव की शुरुआत वर्ष 1909 ईस्वी में लॉर्ड मिंटो सुधार के अंतर्गत हुई थी। अगला क्वेश्चन है आपका, किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहली बार भारतीय संविधान निर्माण के लिए आधिकारिक रूप से संविधान सभा का के गठन की मांग की थी? देखिए संविधान सभा के गठन की मांग की गई थी वर्ष 1934 ईस्वी में। देखिए भारतीय संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव सर्वप्रथम 1934 ईस्वी में एम एन राव ने रखा था। वे भारत के वामपंथी आंदोलन के प्रमुख नेता थे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में संविधान भारत में संविधान की पहली बैठक कब हुई? भारत में संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी आपके 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए संविधान सभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया चुना गया था। देखिए मुस्लिम लीग ने सभा का बहिष्कार किया और अलग पाकिस्तान की मांग पर बल दिया था। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है आपका, गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें। चैनल पर नए हैं तो हमारे YouTube channel study with aim को आपको ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना है। प्लीज़ अपना थोड़ा सा सपोर्ट ज़रूर दें आप, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर कीजिएगा। अगला है आपका, सूर्य की बहिरी सतह पर सतह का तापमान लगभग कितना है? सूर्य के बहिरी सतह का तापमान जो है ये लगभग है आपका 6000 डिग्री सेल्सियस। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। सूर्य अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। इस मध्य भाग, देखिए इसका मध्य भाग जो है 25 दिनों में व ध्रुवीय भाग 35 दिनों में एक घूर्णन घूर्णन करता है, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला है आपका, टाइटन किस ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है? टाइटन जो है ये आपका शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। शनि जो है ये सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। टाइटन उपग्रह की खोज जो है ये डेनमार्क के खगोल शास्त्री क्रिश्चियन हाइजोन ने किया था, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला है आपका, पृथ्वी का विषुवत रेखीय व्यास कितना है? देखिए पृथ्वी का विषुवत रेखीय व्यास जो है ये है आपका बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर है, ये आप ध्यान रखेंगे। पृथ्वी अपने अक्ष पर तेईस घंटे छब्बीस मिनट और चार सेकंड में एक चक्कर लगाती है। अगला क्वेश्चन है आपका, चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग कितने समय में पूरा करता है? चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग अब ये समय है आपका सत्ताईस दिन अट्ठाईस सॉरी सत्ताईस दिन और आठ घंटे। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा लगभग सत्ताईस दिन आठ घंटे समय में पूरा करता है। चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान जो है ये आपके सेलेनोलॉजी कहलाता है। ये भी आप ध्यान रखेंगे, नोट डाउन जरूर कर लें, आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बताए जाते हैं जिससे आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगभग कितना समय लगता है? पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में लगता है आपके तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने में तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट और forty five point five one second का समय लगता है। अगला है आपका, दो अक्षांशों के मध्य की दूरी कितनी होती है? दो अक्षांशों के मध्य की दूरी होती है आपके 111 किलोमीटर। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। ग्लोब पर भूमध्य रेखा के समांतर खींची गई काल्पनिक रेखाएं अक्षांश रेखा कहलाती हैं, ये आप ध्यान रखेंगे। इनकी कुल संख्या होती है 180। अगला क्वेश्चन है आपका, एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को कितना समय लगता है? एक डिग्री देशांतर की दूरी तय करने में पृथ्वी को समय लगता है चार मिनट का। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर है। दो देशांतरों के बीच की दूरी को गोरे नाम से जाना जाता है। देशांतर रेखाओं की संख्या होती है एक तीन सौ साठ, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन किस तिथि को होता है? उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है आपके 21 जून को। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। 21 जून को सूर्य कर्क रेखा का पर लंबावत लंबवत होता है। अगला है आपका, दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन कब होता है? दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है आपके 22 दिसंबर को। इस तिथि को सूर्य जो है मकर रेखा पर लंबवत होता है। अगला क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा निम्न में से किन सागरों महासागरों से होकर गुजरती है? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है ये आपके हिंद महासागर से होकर गुजरती है। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा का निर्धारण 22 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी में किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए भूपर्पटी का निर्माण मुख्यतः किन चट्टानों से हुआ है? भूपर्पटी का निर्माण हुआ है बेसाल्ट से। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर है। पृथ्वी के ऊपरी भाग को भूपर्पटी कहते हैं, जिसे मुख्यतः दो भागों सियाल तथा सीमा में विभाजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, पृथ्वी की अधिकतम ऊंचाई और अधिकतम गहराई लगभग कितने किलोमीटर का अंतर है? पृथ्वी की अधिकतम ऊंचाई और अधिकतम गहराई में लगभग कितने किलोमीटर का अंतर है? ये है आपके 20 किलोमीटर का। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। 20 किलोमीटर का अंतर है पृथ्वी की अधिकतम गहराई और अधिकतम ऊंचाई में। पृथ्वी पर सबसे अधिक ऊंचाई माउंट एवरेस्ट, देखिए माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है 8848 मीटर तथा अधिकतम गहराई मैरियाना गर्त, यानी इसकी जो गहराई है ये है 11022 मीटर। ये आप ध्यान रखेंगे, दोनों चीज़ें ध्यान रखेंगे। ओके गाइज, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड हमारे YouTube channel study with aim को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है। देखिए मैं मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।